सब्सक्राइब कर लीजिए हमारा यूट्यूब चैनल The Front और बेल आइकन दबाकर नोटिफिकेशन जरूर लीजिए।
नमस्कार, मैं हूं विवेक प्रकाश और आप देख रहे हैं The Front. चर्चित उन्नाव रेप केस में आज कोर्ट ने सजा का ऐलान कर दिया है। दिल्ली की तीस हजारी कोर्ट ने आरोपी विधायक कुलदीप सिंह सेंगर को जीवन पर्यंत आजीवन कारावास की सजा सुनाई है। साथ ही साथ सेंगर के ऊपर 25 लाख का जुर्माना भी लगाया गया है, जो सेंगर जल्द से जल्द पीड़ित परिवार को मुहैया कराएगा। साथ ही ये पूरा मामला जो है कोर्ट ने जिस तरीके से देखा है और जिस तरीके से इस मामले में कार्रवाई की है वो एक तरह की नज़ीर पेश करने वाला है। जी हां, सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद ये केस दिल्ली की तीस हजारी कोर्ट में ट्रांसफर हुआ था और 45 वर्किंग डे में लगातार इस मामले की सुनवाई करते हुए कोर्ट ने कुछ दिन पहले ही सेंगर को दोषी करार दिया था और आज कुलदीप सिंह सेंगर को इस मामले में सजा सुनाई गई है। कोर्ट ने काफी सख्ती के साथ सजा का ऐलान करते हुए ये कहा कि क्योंकि कुलदीप सेंगर एक शक्तिशाली व्यक्ति था, एक लोक सेवक था, लेकिन सेंगर ने लोगों के साथ विश्वासघात किया। सेंगर ने पीड़ित परिवार को धमकाने का काम किया, पीड़ित परिवार वालों को धमकाया और उनके साथ ज्यादती की। इसलिए किसी भी हाल में इस मामले में सेंगर के खिलाफ किसी भी तरीके की नरमी नहीं बरती जा सकती है। तीस हजारी कोर्ट ने इस मामले में उत्तरप्रदेश की सरकार को भी आदेश दिया है और ये कहा है कि एक साल तक इस पीड़ित परिवार के दिल्ली में रहने का किराए के घर का खर्चा जो है वो उत्तरप्रदेश की पुलिस उठाएगी और दिल्ली महिला आयोग पीड़ित परिवार के लिए उनके एक साल तक के लिए कम से कम उनके रहने के लिए किराए के आवास की सुविधा मुहैया करेगी। साथ ही सीबीआई को लताड़ लगाते हुए तीस हजारी कोर्ट ने साफ तौर से ये कहा है कि आपको पता है कि लगातार सेंगर क्योंकि एक शक्तिशाली व्यक्ति है और रसूख वाला व्यक्ति रहा है, उसकी तरफ से इस पीड़ित परिवार को हमेशा से धमकी दी जाती रही है, डराया जाता रहा है, धमकाया जाता रहा है। ऐसे में इनकी सुरक्षा की जिम्मेदारी लेना आपका दायित्व है और आप हर तीन महीने पे एक आकलन करेंगे और एक रिपोर्ट जो है वो कोर्ट को देंगे कि परिवार की सुरक्षा जो है वो आपके हाथों में है और वो ठीक तरीके से हो रही है। ये सारी चीजें इस मामले में क्यों हुई हैं, दरअसल ये पूरा मामला एक बार फिर से आपकी जानकारी के लिए बता देते हैं। 2017 में जब ये मामला आया था, एक लड़की ने, उन्नाव की एक लड़की ने आरोप लगाया था वहां के एक विधायक पे, जो शक्तिशाली विधायक था कुलदीप सिंह सेंगर, कि उसके द्वारा उसके ऊपर जो है वो रेप किया गया है, गैंग रेप तक का आरोप लगाया था इस पीड़िता ने, लेकिन पुलिस ने उसकी कतई नहीं सुनी। तमाम तरह की तकलीफों को झेलने के बाद और संघर्ष के बाद जब इस लड़की ने आत्मदाह की कोशिश की थी, उसके बाद ये मामला प्रकाश में आया, मीडिया में हाईलाइटेड हुआ और उसके बाद से लगभग आठ महीनों के बाद जो है इस विधायक के खिलाफ, कुलदीप सिंह सेंगर के खिलाफ केस दर्ज हो पाया था। उसके बाद कई तरह की चीज़ें और हुई। दोनों सेंगर के परिवार की तरफ से पीड़ित पक्ष को लगातार धमकियां दी जाती रहीं, अलग-अलग तरीके से टॉर्चर किया जाता रहा, यहाँ तक कि उसके पिता की भी कस्टडियल डेथ हो गई। इस बीच में कुछ दिनों पहले एक मामला और आया था जब पीड़ित लड़की अपने वकील के साथ और अपने माँ और मौसी के साथ जब जा रही थी किससे मिलने, उस वक्त जो है एक ट्रक के द्वारा एक्सीडेंट कराने का प्रयास किया गया था जिसमें उसकी मौसी और चाची की डेथ हो गई थी। ये इस मामले का भी आरोप जो है वो कुलदीप सिंह सेंगर पर लगा। तो कोर्ट ने इन सारी चीज़ों को बड़ी गहनता से देखा है और तब जाकर के कोर्ट ने आज जो निर्णय दिया उसमें काफ़ी सख्ती के साथ ये कहा कि क्योंकि कुलदीप सिंह सेंगर एक नगर सेवक है, लोक सेवक है, जनता के हितों के लिए काम करना उसका काम था, लेकिन उसने लोगों के साथ विश्वासघात किया, रेप जैसा जघन्य कृत्य किया और पीड़िता और उसके परिवार वालों को डराने और धमकाने का काम किया, इसलिए किसी भी हाल में उसके साथ नरमी नहीं बरती जा सकती है। और आखिरकार आज उन्नाव की पीड़िता को इस सजा के ऐलान के साथ न्याय मिला है और जो बाकी रेप पीड़िताएं हैं उनके लिए एक उम्मीद की किरण भी मिली है कि जितनी जल्दी से, जितनी तेज़ी से इस मामले में कोर्ट ने काम किया है और जितनी जल्दी इसकी सुनवाई हुई है और आज सजा का ऐलान हो गया 45 दिन की लगातार सुनवाई के बाद, उनके लिए एक आशा की किरण है कि जल्द से जल्द जो और मामले हैं उनकी इसी तरीके से रैपिड एक्शन होंगे और जल्द से जल्द सुनवाई करके उसमें उनको न्याय मिलेगा। अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।